भैया यहाँ तो मोदी के हैं भैया पक्के। हाँ, मोदी ने एक सौ दस रुपये लीटर दिया, बढ़िया करा, अच्छा करा।
और क्या काम किया
साला? हाँ, और साला दो सौ होना चाहिए साला।
अच्छा, दो सौ भी लेंगे?
दो सौ भी लेंगे।
हाँ।
और आगे
तो देखिए ये
ऐसे बयान पे जी उन्होंने गलत कही है, उन पर कति फट्टा बजना चाहिए गेर का।
खड्डा खोद के पानी पीने वाले होते हैं जाट, कोई ऐसे नहीं होते।
ये कौम ऐसी किसी की झुक के नहीं सलाम करती किसी को भी।
देवता हो जाट, पूजा हो जाटन की।
हम जाट जाट रहेंगे, किसी के गुलाम नहीं है। जाट किसी गुलाम रहे कभी भी, देश गुलाम हो जाए, जाट गुलाम नहीं होगा।
जो बात है तो कायर कौम तो है ही ना जाट, शेरन की कौम है, तो झुकने का तो कोई मतलब ना रहे एक मुसलमान के आगे तो कैसा ही भी ना।
तो जाट कैसी कौम है आपको लगता है कायर कौम है?
ना जी, जाट कायर कौम ना, बॉर्डर पे देख लो कोरे जाट भरे पड़े, किसान हरियाणा में टोटल जाट है।
अखिलेश अभी मारो कर अखिलेश संरक्षण दे रहे हो तो अखिलेश अभी ठोक दो, अखिलेश कोई मंत्री थोड़े ही हमारे नहीं है।
लेकिन
जाटों लोग माफी नहीं मांग सके जाट, ये गलत है। ये
सपा के हम बिल्कुल खिलाफ हैं और रहेंगे खिलाफ।
ऐसे लोगों को आप सबक सिखाएंगे या माफ कराओ?
ओ बिल्कुल सबक सिखाएंगे और लंगू भेज दो हाथ पाँव मन काट के उल्टो लटका देंगे भाई। तो
सबक सिखाना चाहिए, सबक सिखाएंगे और सिखाना भी चाहिए।
जाट कभी भी झुकेगा नहीं, टूटेगा नहीं। जाट का स्तर हमेशा ऊंचा रहा है। जाट तो वो कौम है कि जिसने दिल्ली फतेह करी थी।
जाट पहली बात तो कहीं के आगे झुकेंगे ही ना जिंदगी में भी, मर जाएगा झुकेगा ना कभी भी। और जो भी वह मौलाना ने कही है वो सीधी सीधी गलत कही है, वह माफ़ी मांगनी पड़ेगी, राजी राजी ना तो गैर राजी।
क्या इलाज है ऐसे लोगों का? क्या इलाज है ऐसे लोगों का?
ऐसे लोगों का ये इलाज है कहीं ना कड़ी से कड़ी सजा मिले, फालतू की बकचोदी है ना करें आगे को।
दिल्ली को तो किला तोड़ने के लिए आई मुसलमान राज हुआ टाइम क्यों तो हमारे जवाहर सिंह ने किला तोड़े हो, क्यों तोड़े हो, जाट ही हो।
बहादुर कौम ऐसे है जी, फौज में देख लो सब ज़्यादा जाट मिलेंगे और किसान भी सब ज़्यादा जाट ही मिलेंगे।
और जाट किसी का आगे माफ़ी नहीं मांगेंगे, खास करके कुछ भी हो जाइए पर माफ़ी नहीं मांगेंगे, और खास करके मौलाना सु।
जाट किसी मौलाना का पाम नहीं छू सकते, हिंदू तत्व हिंदू तत्व रहेगा और जाट जाट ही रहेगा।
ऐसे बयान पे जी उन्होंने गलत कही है, उन पर कति फट्टा बजना चाहिए गेर का। दोनों माई से या तो बराबर फैसलो हुआ जी, तो जाट दाबने वाली बात हो रही है कि जाट दब गए जी, माफी मांगी है, मुसलमानों का आ गए तो दबने वाली बात है, दाबने की कोशिश कर रहे हैं।
कुछ लोग ठेकेदार जो बनते हैं ऐसे मामलों में चुप क्यों हो जाते हैं, कहाँ गायब हो जाते हैं?
पकड़ो साले ने, जाएंगे कहाँ, गायब कहाँ होंगे, पकड़ के बजाओ एक माई से फट्टा, आप आएंगे, ऐसे ऐसे गड़बड़ है, गायब कहाँ होंगे? जब बोल भी सके तो पता भी पड़ सके किसने कही है ये बात।
तो जाट कैसी कौम है आपको लगता है कायर कौम है?
ना जी, जाट कायर कौम ना, बॉर्डर पे देख लो कोरे जाट भरे पड़े, किसान हरियाणा में टोटल जाट है, आधे से ज़्यादा भारत में जाट ही हैं, अस्सी परसेंट।
जाट कैसी कौम है?
जाट कायर कौम का को देवता हो जाट, देवता हो जाट, पूजा हो जाटन की।
कायर कौम है क्या? लेकिन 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 abbu aajmi सपा का नेता तो कह रहा है कि जाटों ने मौलाना के पैर छू के माफी मांगी है।
मारो साड़े वा, मारो वा, कोई भी से पकड़ के मारो, यहाँ भेज दो उल्लंग को जाटन में मुजफ्फरनगर में बुझ देगा, उल्लंग को भेज दो।
जाट का भी माफी मांगेगा मुजफ्फरनगर
तो माफी जाटन तो सब माफी मांगेंगे, जाट की माफी मांगेगा।
जाट ते सब माफ़ी मांगेंगे, वो तो देवता पूजा है वो तो देश में।
तो ऐसे लोगों को आप सबक सिखाएंगे या माफ कराओगे?
ओ बिल्कुल सबक सिखाएंगे और लंगू भेज दो हाथ पाँव मन काट के उल्टो लटका देंगे बात तो कोई भी सही हो उल्टो लटका देंगे, वो पता भी ना पड़े कहाँ गए, गायब हो गए। तो
तो Akhilesh Yadav ऐसे ऐसे लोगों को संरक्षण देते हैं।
अखिलेश अभी मारो कर अखिलेश संरक्षण दे रहे हो तो अखिलेश अभी ठोक दो, अखिलेश कोई मंत्री थोड़े ही हमारे नहीं है।
लेकिन जो लोग किसान नेता बनते हैं या फिर कुछ ठेकेदार बनते हैं जाटों के, वो ऐसे मामलों में चुप क्यों हो जाते हैं?
वो बुज़दिल साढ़े जो चुप हो जाए, वो चुप क्यों हो, मारो सीधे, वो चुप हो रहे हैं, चूती यहाँ जो चुप हो रहे हैं, यहाँ लेके आओ आज जनता सबक सिखावे कि कौन सा घर में बड़ा रखे होगा उनने बुज़दिल साढ़े कोई भी सही बात ठोको।
क्या नाम है भाई, क्या नाम है आपका?
जाट माफी मांग लेंगे।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रिंकू चौधरी है।
सपा नेता abbu aajmi बयान देते हैं कि मुजफ्फरनगर दंगों में जो हुआ उसको लेकर के जाटों ने मौलाना के पैर छू करके मंच से माफी मांगी है, ऐसा संभव है क्या?
बिल्कुल भी नहीं, ऐसा क्या संभव हो जाएगा भाई? जाट कभी भी माफ़ी नहीं मांग सकते, बिल्कुल भी नहीं है। और ऐसी बात क्या यार, कुछ अपना भी तो वजूद है और जाट किसी का आगे माफ़ी नहीं मांगेंगे, खास करके कुछ भी हो जाइए पर माफ़ी नहीं मांगेंगे, और ख़ास करके मौलाना सू
ऐसी क्या बात है? जाट कायर है क्या?
नहीं, कायर नहीं है यार, कायर कैसे हो जाएंगे? खड्डा खोद के पानी पीने वाले होते हैं जाट, कोई ऐसे नहीं होते।